Back to the channel. तो जैसे कि दोस्तों हमने लास्ट लेक्चर में अपनी कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज पढ़ी थी अबाउट द जेनेटिक्स। तो हमने फिनोटाइप, जीनोटाइप के बारे में पढ़ा था। आज हम पहले डिस्कस करते हैं कि Mendel के एक्सपेरिमेंट क्या था और उसने pea plant को ही क्यों चुना, right. And after that we move towards the कि क्रॉसिंग उसने किस तरीके से की है, राइट। सो Mendel का जो क्रॉस है बच्चों, तो Mendel का एक्सपेरिमेंट था। तो Mendel ने सबसे पहले आपको याद रखना है उसने pea plant को ही चुना है। एंड the pea plant का साइंटिफिक नेम जो है that is Pisum sativum, right. आपको याद रखना है जीनस और स्पीशीज बाइनोमियल नोमेनक्लेचर कार्लस लीनियस ने दिया है। फर्स्ट जीनस जो है always start with the capital letter and the species with the small letter, और इटैलिक्स में नहीं लिख रहे हो, so we have to separately underline them, right. सबसे पहली बात जो है कि क्या ऐसे एडवांटेजेस रह चुके हैं जिसकी वजह से Mendel ने pea plant को ही चुना। तो सबसे पहली बात है कि pea plant जो है it is an annual plant और उसके करेक्टर्स जो हैं वो वेल डिफाइंड हैं। That means आप with a short duration of time पर ही जो है नंबर ऑफ प्रोजनीज उसकी देख सकते हो। Second point, it is a bisexual plant, that means hermaphrodite है, राइट। मतलब एक ही प्लांट में male as well as female जो हैं दोनों पार्ट्स प्रेजेंट हैं, राइट। उसके अलावा हम इसमें ईजिली सेल्फ फर्टिलाइजेशन कर सकते हैं। बाइसेक्सुअल है तो आपको ज़्यादा वेरिएशंस के चांसेस जो हैं वो कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से आपको आपका जो करेक्टरिस्टिक फीचर है वो एक जैसा मिलता है। तो जब आपके पास ज़्यादा वेरिएशंस नहीं होती तो आप जो है एक लॉन्ग प्रोजेनी में एक जैसा रिजल्ट बार बार आप ला सकते हो, राइट। बाद में जाकर हम जब पढ़ेंगे कि ये चीज़ ड्रॉबैक बन गई, लेकिन फ़िलहाल के लिए क्योंकि उस टाइम पीरियड पे मैंने पहले भी कहा था कि इतना सब कुछ हमें पता नहीं था, तो उस हिसाब से ये चीज़ें बहुत परफेक्टली जा रही थी। फिर हाइब्रिडाइज करने में आसानी थी, क्रॉस फर्टिलाइजेशन भी पॉसिबल थी, वो भी करवा सकते थे, और प्योर लाइन वेराइटीज़ जो है वो आपको मिल रही थी। And what is the pure line varieties, कि जैसे आपके पेरेंट्स में करेक्टरिस्टिक्स हैं, आफ्टर जनरेशन्स आपको ऑफस्प्रिंग्स में भी वैसे ही करेक्टरिस्टिक्स देखने को मिल रही हैं। अगर पेरेंट्स टॉल हैं तो आगे जाके ऑफस्प्रिंग में, हर ऑफस्प्रिंग में जो है आफ्टर जनरेशन टू जनरेशन आपको वो सेम चीज़ देखने को मिल रही है, राइट। और आप एक ही जनरेशन में, मैंने जैसे पहले कहा, नंबर ऑफ सीड्स लगा सकते हो, जिसकी वजह से आप बार बार प्रोजनीज को बार बार बढ़ा सकते हो। तो ये एक्सपेरिमेंट का मेन मोटिव था जिसकी वजह से एक pea plant जो है Mendel के लिए एडवांटेज रह गया, राइट।
तो मेंडलिज्म का मतलब ही ये है कि वो एक्सपेरिमेंट जो Mendel ने जेनेटिक्स में किए हैं, जिसमें सबसे पहली चीज़ होती है यू हैव टू सेलेक्ट, तो सिलेक्ट कर लिया pea plant, then you have to hybridize. तो मैंने पहले भी बोला था कि पेरेंट्स से हमेशा सुपीरियर क्वालिटीज़ के ऑफस्प्रिंग्स आना, that is hybridization. Then selfing, selfing में आपके पास जो है वो क्या आ जाएँगी, सेल्फिंग मीन्स आप क्या करवा रहे हो, उनका आपस में रिप्रोड्यूस करवा रहे हो। एंड लास्टली कैलकुलेशन करना, वो प्रिडिक्शन करना कि रिजल्ट क्या आएगा। एंड लेटर ऑन इसके बेसिस पे फ्रेम किए गए आपके लॉज जेनेटिक्स के। सो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, emasculation. And what is emasculation? जब आप सेल्फ फर्टिलाइजेशन करते हो, राइट, आप एंथर्स को रिमूव कर दो वहाँ पे before they get matured, right, इस चीज़ को आप ईमैस्कुलेशन बोलते हो, ठीक है। इमैस्कुलेशन आपको याद रहेगा। इमैस्कुलेशन क्या है, एंथर्स का फ्लावर के स्ट्रक्चर में जो मेल पार्ट होता है, डैट मेल पार्ट आपको रिमूव करना है बिफोर मैच्योरिटी, ठीक है, डैट इज इमैस्कुलेशन। तो स्टिग्मा जो है वो प्रोटेक्ट हो जाएगा, कोई भी बाहर का पॉलन ग्रेन उस पर नहीं आएगा। तो हम क्या कर देते हैं, जो आपका स्टिग्मा पार्ट है उसके ऊपर जो है आप कवर कर देते हो, आप जिसको बोलते हो bagging for its protection, right. After that आपको जो सूटेबल आपको लगता है कि जो पोलन्स आपने उसके साथ रिप्रोड्यूस करवाने हैं वही पोलन आप उसमें क्या करोगे, डिहाइस करोगे, वही उस पर डस्टिंग करोगे एंड एट लास्ट आपके पास पॉलिनेशन होगी और फिर जाकर आपके पास क्या हो जाएगी, एज पर your consideration आपके पास उसी हिसाब से जो है आपका क्या बन जाएगा, फ्लावर जो है आपकी प्रोजेनी बन जाएगी। अब वो सात कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात करते हैं जो Mendel ने अपनाए हैं। तो सबसे पहले आप देखो स्टेम की हाइट, फ्लावर कलर, फ्लावर की पोजीशन, पॉड की शेप, पॉड मतलब फली, उसकी शेप कैसी है, उसका कलर कैसा है, सीड की शेप कैसी है, सीड का कलर कैसा है। तो Mendel ने एक डेजिग्नेशन की कि डोमिनेंट कैरेक्टरिस्टिक्स ये होंगे और रिसेसिव कैरेक्टरिस्टिक्स ये होंगे। जैसे स्टेम की हाइट में टॉल और ड्वार्फ ले लिया, एक लंबा एक छोटा। फ्लावर का कलर जो है डोमिनेंट वायलेट हो सकता है, वाइट रिसेसिव हो सकता है। फ्लावर की पोजीशन जो है एक्सियल मतलब साइड पे हो सकती है या फिर टर्मिनल हो सकती है। टर्मिनल वाली आपको याद रखनी है, रिसेसिव है। पॉड की शेप की अगर बात करें, it could be inflated, right, या फिर कंस्ट्रक्टेड, फुली भी हो सकती है। मटर का आपने देखा हुआ है, मटर को अगर देखोगे बाहर जो उसका छिलका है कभी कभी वो बिल्कुल ऐसे कंट्रैक्ट टाइप सा होता है, डैट इज कंस्ट्रक्टेड। पॉड का कलर ग्रीन भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है। जो सीड बनेंगे आपके वो राउंड भी होते हैं और कभी-कभी थोड़े से रिंकल्ड शेप में भी होते हैं, और येलो भी हो सकते हैं और ग्रीन भी हो सकते हैं। ये थे Mendel के वो सात कैरेक्टरिस्टिक pea plant के जिसके बेसिस पे Mendel इतना फेमस हुआ है। ओके, बेसिकली उसकी बेसिक नॉलेज जो है, बेसिक जो उसके पास चीज़ें थी, प्रिडिक्शन थी, जो नॉलेज उसके पास बायो और मैथ की थी, उन कैलकुलेशन के कारण ही आज हम जेनेटिक्स में इतना ज़्यादा आगे पहुँच पाए हैं। So these are the seven basic characteristics that were used by the Mendel at that time. और मैंने साथ ही बोला था आप इनको जीन्स नहीं बोलते हो, आप फैक्टर्स बोलते हो, और उसी के साथ हमने एलील्स पढ़े थे, तो इन्हीं की एलीलिक फॉर्म्स जो है, एलीलोमॉर्फ्स जो है, हम वो यूटिलाइज आगे अपने एक्सपेरिमेंट में करेंगे। ओके, तो एक बार देखो फिर से ये करेक्टर्स। सो एक मोर इम्पॉर्टेंट चीज़ आपके लिए जो आपको याद रखनी है यहाँ पे, that is the chromosome numbers, आपके नॉलेज के लिए कि टोटल pea plant में आपके पास 14 क्रोमोसोम्स होते हैं, ठीक है, और किस किस क्रोमोसोम से कौन सा कैरेक्टरिस्टिक लिया हम उसके बारे में बात करें। सबसे पहले आपका फ्लावर का जो कलर है, this one, flower का कलर और सीड का colour, it is taken from your chromosome number first, ठीक है। Then आपके पास जो पॉड की शेप है, पॉड की शेप मैं ग्रीन से ले रही हूँ, पॉड की शेप, प्लांट की हाइट और फ्लावर की position, these three they are taken from chromosome number 4। And अब बचा हमारे पास क्या, पॉड का कलर। पॉड का कलर जो है, पॉड का कलर जो है it is taken from chromosome number 5, sorry एक मिनट, हाँ, पॉड का कलर क्रोमोसोम नंबर 5। बचा हमारे पास सीड की शेप, और जो सीड की शेप है हमारे पास दोस्तों, तो सीड की शेप जो है वो ली गई है from this chromosome number 7। तो ये आपको याद रखना है क्या क्या आपके पास कलर, किस किस का, सीड का कलर और फ्लावर का colour, they are taken from chromosome number first. Pod की शेप, फ्लावर की पोजीशन, प्लांट की हाइट, ये सारे लिए गए हैं क्रोमोसोम नंबर 4 से। उसके बाद बचा आपके पास दो ही चीज़ें आपको याद रखनी है, पॉड का colour that is taken from 5 chromosome, और आपकी सीड की शेप अलग ले गई है 7 से। तो आपको ये दो और ये आपको याद रखना पड़ेगा, पॉड की शेप, फ्लावर की पोजीशन, ठीक है, शेप पॉड कहाँ पे लगा है, फ्लावर कहाँ पर है, और प्लांट की हाइट कैसे। This is the plant height, right, this is the pod की शेप, ठीक है, और फ्लावर की पोजीशन, ठीक है। ये वाला पार्ट आपको याद रखना है क्रोमोसोम नंबर 4 पे। तो ये 4 जैसा स्ट्रक्चर ही है, आप इसको इस तरफ ले लो, तो अगर इस तरफ ले लोगे तो ये लो इस तरीके से कुछ 4 जैसा स्ट्रक्चर बन गया यहाँ पे, ठीक है। और सीड का कलर, कलर सीड का, फ्लावर का कलर फर्स्ट से, पॉड का कलर 5 से, सीड की शेप 7 से, right. So this is the basic thing तो ये आपके पास आ गया Mendel एक्सपेरिमेंट में जो चीज़ आपको पता होनी चाहिए, राइट। अब एक पॉइंट और यहाँ पे मैं क्लियर कर देती हूँ। जब हम क्रॉस करते हो, जो हमारी पहली, पहली बार जो ऑफस्प्रिंग बनते हैं, आप उसको एफ वन जनरेशन बोलते हो, ठीक है। तो जब आ, जब भी आप बना रहे हो, आप ब्रीडिंग करवा रहे हो, प्लांट की सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवा रहे हो, उस पार्ट में आपके पास जो भी ट्रेट्स आएंगे, जो पहली जनरेशन के हाइब्रिड बनेंगे, आप उसको एफ वन जनरेशन बोलते हो या फिलाइल जनरेशन बोलते हो। इसी तरीके से अगर आप जितनी बार जनरेट करोगे उसी हिसाब से आपके पास F one, F, F one के बाद F two, three, four generation आते जाएंगे। और मैंने आपको पहले ही बोला था, आपका मोनोहाइब्रिड क्रॉस वही क्रॉस है जहाँ पे आप एक सिंगल करेक्टर को लेकर क्रॉस कर रहे हो। इन द नेक्स्ट वीडियो हम वो डिस्कस करेंगे कि क्रॉसिंग करते कैसे हैं। See you in the next video.